नमस्कार GS Galaxy में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज हम लोग जो है वो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का जो सेकंड स्टेज है, उग्र राष्ट्रवाद का युग, इसे जो है किया जाएगा। यूजुअली हम लोग इस समय प्री पे फोकस कर रहे हैं, बिहार पीसीएस के प्री को देखते हुए जो है आ, प्री के पॉइंट ऑफ़ व्यू से मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से हम लोगों ने इस सीरीज़ को शुरू किया गया था। तो उसमें जो है उग्र राष्ट्रवाद का युग लगभग जो है ये 1905 से लेकर के 1900 कुछ इतिहासकारों के द्वारा 1915 तक और कुछ इतिहासकारों के द्वारा इसे 1917 तक रखा जाता है। 9 जनवरी 1915 को गांधी जी का आगमन हुआ था। वहाँ से माना जाता है कि गांधी एरा शुरू हुआ था। दूसरा जो था गांधी जी का जो चंपारण में उनका सक्रिय रूप से सहयोग शुरू होता है, एक्टिव पॉलिटिक्स में इन्वॉल्वमेंट होता है, वहाँ से माना जाता है कि उग्र राष्ट्रवाद का चरण जो है वहाँ तक है। तो आइए जो है उग्र राष्ट्रवाद का अगर चरण हम लोग चर्चा किया जाए तो उग्र राष्ट्रवाद तीन लोगों के द्वारा इसे रिप्रेजेंट किया जा रहा है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और आंदोलन और आंदोलन और गरमपंथी चरण और गरमपंथी चरण। ठीक है, तो यहाँ पे जो गरमपंथी चरण है, पहले ही मैंने बताया था आप लोगों को कि ये तीन लोगों के द्वारा जो है रिप्रेजेंट किया जाता है। जैसे नरमपंथी चरण था वो भी तीन लोगों के द्वारा रिप्रेजेंट किया जा रहा था। नरमपंथी चरण में कौन रहते हैं? तो नरमपंथी चरण में आप लोगों ने देखा था दादा भाई नौरोजी रहते हैं, दादा भाई नौरोजी रहते हैं। देन आफ्टर जो है फिरोज शाह मेहता रहते हैं, फिरोज शाह मेहता रहते हैं। और तीसरा जो रहते हैं वो गोपाल कृष्ण गोखले रहते हैं, गोपाल कृष्ण गोखले रहते हैं। नरमपंथी चरण को काउंटर करने के लिए कौन आया था? नरमपंथी चरण को काउंटर करने के लिए गरमपंथी चरण आया था।
गरमपंथी चरण आया था। यहाँ पे कौन रहते हैं? लाल, बाल और पाल रहते हैं। लाल, बाल और पाल रहते हैं। लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद पॉल रहते हैं। तो एक तरीके से इनके कार्य करने का तरीका मैंने आप लोग को बताया हुआ था, इनकी कार्य प्रणाली कैसे रहती है। नरमपंथी चरण की जो कार्य प्रणाली रहता है वो थ्री पी रहता है। थ्री पी मीन्स कि ये प्रेयर की पॉलिटिक्स करते थे, प्रार्थना करना। पी का मतलब है पिटीशन, याचना करना, और पी का मतलब है प्रोटेस्ट मीन्स की शांतिपूर्वक विरोध करना। तो थ्री पी की पॉलिटिक्स को गरमपंथियों ने क्या किया था, जो इनकी कमजोरियाँ थी नरमपंथी चरण की जो कमजोरियाँ थी वही क्या था, वही जो है वो गरमपंथी चरण के उदय का कारण बनता है, वही गरमपंथी चरण के उदय का कारण बनता है। ठीक है, तो थ्री पी के काउंटर करने के लिए गरमपंथी इसे कौन सी राजनीति कहते हैं, इसे राजनीतिक भिक्षावृत्ति कहा जाता है, पॉलिटिकल बेगिंग कहा गया था, राजनीतिक जो है वो भिक्षावृत्ति कहा गया। तो राजनीतिक भिक्षावृत्ति जो है पॉलिटिकल बेगिंग है। अब इन लोग का क्या कहना है, विशेष करके <clears throat> बाल गंगाधर तिलक का कहना है कि अगर आप साल में एक बार मेढक की तरह टटराएँगे तो ऐसे करने से भारत को आजादी नहीं मिलने वाला है। तो गरमपंथी चरण जैसे नाम में ही आपको लग रहा है क्या है कि यहाँ पे कुछ रेडिकल तरीके की आइडियोलॉजी है। तिलक जी का क्या कहना है, बाल गंगाधर तिलक है, इनका क्या कहना है, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। Swaraj is our birth right and we shall have it. तो इस तरीके से गरमपंथी चरण की जो इनकी थोड़ी सी प्रगतिशील जो मांगे रहती है वो विशेष करके भारतीयों में जो युवा वर्ग रहता है इनको बहुत ज्यादा प्रेरित करता है। और इनकी जो कमियाँ रहती है, नरमपंथी की जो कमियाँ रहती हैं, उन्हीं कमियों की बुनियाद पर इन लोगों ने अपने राष्ट्रीय आंदोलन को आगे बढ़ाया, जिससे इनका सामाजिक आधार जो है वो बहुत ज्यादा व्यापक होता है। तो अब क्या इनकी कमियों के रूप में क्या रहता है, तो वही ट्रिपल पी मैंने बता दिया कि ये जो है प्रेयर पिटीशन और प्रोटेस्ट वाली जो है पॉलिटिक्स करते थे। यहाँ पे नरमपंथी के जगह पे जो गरमपंथी रहते हैं वो प्रगतिशील आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं।
दूसरा जो है ये प्रगतिशील आइडियोलॉजी में स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, ये इनका एक टैगलाइन बनता है। नरमपंथी जो थे वो कहाँ तक सीमित रहते थे? वो केवल संभ्रांत वर्ग तक सीमित रहते थे। उनका आम जनता से, मध्यम वर्ग से कुछ लेना देना नहीं था। तो इनके काउंटर में जो कौन आता है, इनके काउंटर में गरमपंथी आते हैं और गरमपंथी अपने को मध्यम वर्ग तक सीमित, आ, केवल संभ्रांत वर्ग तक सीमित न रख करके भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का विस्तार कहाँ तक, मध्यम वर्ग तक उन्होंने किया हुआ था। तो इस तरीके से इनका जनाधार, इनका सामाजिक जो आ, समर्थन है वो इनको व्यापक तरीके से मिलना शुरू होता है। इससे क्या होता है, इससे अंग्रेजों के लिए ये जो गरमपंथी नेता रहते हैं अंग्रेजों के लिए एक चुनौती के रूप में उभर जाते हैं। अब यहीं पर क्या होता है, यहीं पर वायसराय रहते हैं। वायसराय कौन है? वायसराय लॉर्ड कर्जन है। लॉर्ड कर्जन है। लॉर्ड कर्जन ने कहा था कि मेरा परम उद्देश्य है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को मैं क्या करूँ, अपने शासन काल में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को इतने गहराई तक दफना दूँ कि ये फिर से जो है ये कांग्रेस फिर से उभर कर आने न पाए। तो जो कर्जन का अपना ऑब्जर्वेशन था, कर्जन का क्या ऑब्जर्वेशन था कि कौन से क्षेत्र में राष्ट्रीय आंदोलन की हलचल जो है ज्यादा है, in which particular area the Indian national movement is is gaining more and more momentum. तो ये कौन सा क्षेत्र रहता है भाई? ये बंगाल में मोमेंटम बहुत ज्यादा रहता है। बंगाल जो रहता है वो राष्ट्रवादी गतिविधियों का केंद्र बन चुका रहता है। इन परिस्थितियों को देखते हुए लॉर्ड कर्जन ने कौन सा निर्णय लिया? लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन का निर्णय लिया। बंगाल विभाजन का निर्णय लिया। कब लिया था? 1905 में यह निर्णय लिया था। क्यों लिया था भाई? बंगाल का विभाजन इतना आवश्यक क्यों हो गया था? Why the partition of Bengal was inevitable? क्यों बंगाल का विभाजन जो है वो आवश्यक हो गया था? तो अगर उनके नजरिए से देखा जाए तो कर्जन ने इसके पीछे अपनी दलील क्या दिया था? प्रशासनिक असुविधा को देखते हुए, प्रशासनिक असुविधा को असुविधा को देखते हुए प्रशासनिक असुविधा को देखते हुए बंगाल का विभाजन का निर्णय। तो बंगाल उस समय में आज का ब्रिटेन जो है या उस समय का भी जो ब्रिटेन रहता है उससे एक बड़ा उसके रूप में रहता है, राज्य के रूप में रहता है। बंगाल की पॉपुलेशन जो है वो आठ करोड़, अगर आज भी देखा जाए तो किसी एक राज्य की आठ करोड़ की लगभग जनसंख्या एक बहुत बड़ी जनसंख्या है। तो नो डाउट इसमें एक सच्चाई रहता है कि प्रशासनिक असुविधा थी, एक बड़ा जो है जनसंख्या के आधार पर भी बड़ा राज्य रहता है। उस समय के बंगाल में आज का पूरा बांग्लादेश रहता है, आज का पूरा बंगाल जो पश्चिम बंगाल का क्षेत्र है, आज का पूरा बिहार है, आज का पूरा झारखंड है और आज का पूरा उड़ीसा का क्षेत्र है। तो भौगोलिक रूप से भी एक बड़ा क्षेत्र रहता है, जनसंख्या के आधार पर भी एक बड़ा क्षेत्र रहता है। लेकिन जो रियल इंटेंशन रहता है वो क्या रहता है, जो रियल इनका इंटेंशन रहता है, बंगाल राष्ट्रवादी गतिविधियों का गढ़ था। बंगाल जो था राष्ट्रवादी गतिविधियों का गढ़ था, गतिविधियों का गढ़ था। और राष्ट्रवादी गतिविधियों को गढ़ को देखते हुए क्या था, वो इस राष्ट्रवाद के जो गढ़ है, जो नेक्सस है, इसे क्या करना चाहते थे, इसे तोड़ना चाहते थे, इसे तोड़ना चाहते हैं। तो इस तरीके से अगला निर्णय कौन सा लिया जाता है, अगला निर्णय बंगाल विभाजन का लिया जाता है। बंगाल विभाजन का जो रियल इंटेंशन रहता है, पहला तो ये कारण बताते हैं प्रशासनिक असुविधा। जो रियल इंटेंशन रहता है बंगाल का क्या करना था, बंगाल में बंगालियों को अल्पसंख्यक बनाना चाहते थे। बंगालियों को बंगाल में, बंगाल में अल्पसंख्यक बनाना चाहते थे। दूसरा इनका इंटेंशन क्या रहता है, मुस्लिम बाहुल्य, मुस्लिम बाहुल्य पूर्वी बंगाल का गठन करना चाहते थे, पूर्वी बंगाल का गठन करना चाहते थे। अब इसके मध्य में कौन सी भावना निहित थी, तो इसके मध्य में डिवाइड एंड रूल की जो पॉलिसी थी, फूट डालो और राज करो की जो पॉलिसी है वो क्या रहता है, वो एग्जिस्ट कर रहा था। फूट डालो और राज करो का जो इनका अपना वो रहता है कि मुस्लिमों को क्या करना चाहते थे, मुस्लिमों को जो है मेजॉरिटी में लाना चाहते थे, मेजॉरिटी में ला करके उनको ब्रिटिश सरकार का समर्थक बनाना चाहते थे। और इस तरीके से क्या था, राष्ट्रवाद को जितना भारत को तोड़ा जाएगा राष्ट्रवाद उतना ज्यादा वीक होगा।
तो इस तरीके से जो बंगाल विभाजन की जो इनकी घोषणा रहती है, इस घोषणा के तहत ये क्या करना चाहते थे? इस घोषणा के तहत ये बंगाली जो बंगाल राष्ट्रवाद का केंद्र बना हुआ था उसे तोड़ना चाहते थे। तो ये घोषणा कब किया गया था? ये घोषणा जो है 1905 ईस्वी में, जुलाई 1905 में किया गया था। बंगाल विभाजन का कार्यान्वयन किस दिन किया जाता है? तो बंगाल विभाजन का जो कार्यान्वयन रहेगा, विभाजन का कार्यान्वयन कब किया जाएगा? ये अक्टूबर में किया जाएगा, अक्टूबर 1905 को किया जाएगा। अक्टूबर 1905 को, अक्टूबर 1905 को किया जाएगा। अब इसके साथ क्या होगा? इसी के साथ भारत में बंग भंग आंदोलन की शुरुआत होगी। और ये जो बंग भंग आंदोलन है, इसे क्या कहा जाता है? इसे पॉपुलर तरीके से स्वदेशी आंदोलन भी कहा जाता है। स्वदेशी आंदोलन भी कहा जाता है। अब स्वदेशी आंदोलन क्या रहता है? तो स्वदेशी आंदोलन में जो है बंग भंग आंदोलन मतलब बंगाल का जो विभाजन है उसे भंग करने का आंदोलन है। स्वदेशी आंदोलन में ये क्या कर रहे हैं? स्वदेशी आंदोलन में बहिष्कार का नारा देते हैं कि बायकॉट ऑफ फॉरेन गुड्स करना है, विदेशी सामानों का बहिष्कार करना है, and promotion of indigenous goods रहता है, स्वदेशी वस्तुओं को जो है वो बढ़ावा देना है। तो इस तरीके से क्या होता है, इस तरीके से स्वदेशी आंदोलन जो है वो <clears throat> धीरे-धीरे क्या होता है, लोकप्रिय होना शुरू होता है। इसी स्वदेशी आंदोलन के समय में सबसे बड़ा क्या रहेगा, बहिष्कार का नारा रहेगा। बहिष्कार के साथ साथ किसको वो प्रमोशन दे रहे हैं, स्वदेशी को बढ़ावा दे रहे हैं। Then after राष्ट्रीय शिक्षा को बढ़ावा दिया जा रहा है, राष्ट्रीय शिक्षा को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो इस तरीके से जो है जिस दिन बंगाल का विभाजन होता है अक्टूबर 16 अक्टूबर 1905 को, उसी दिन बंग भंग आंदोलन की शुरुआत होती है। और बंग भंग आंदोलन की शुरुआत के साथ क्या होते हैं, प्रभात फेरियाँ निकाली जाती हैं। प्रभात फेरियाँ जो है वो निकाला जाता है। और प्रभात फेरियों के साथ क्या होता है, हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो रहता है, हिंदू मुस्लिम यूनिटी को बढ़ावा दिया जाता है। मीन्स कि गंगा में स्नान करके जो आ, लोग रहते हैं वो जाते हैं और मुस्लिम भाइयों के कलाइयों पर क्या करते हैं, वो राखी बांधना शुरू करते हैं। और इस तरीके से ये एक सिंबल रहता है कि हमारा हिंदू मुस्लिम एकता जो है वो चल रहा है।
तो इस प्रकार से क्या है, इस प्रकार से स्वदेशी आंदोलन जो है वो तेज़ी से आगे बढ़ना शुरू होता है और तेज़ी से आगे बढ़ने के साथ साथ चूँकि गरमपंथियों का नेतृत्व है तो गरमपंथियों के नेतृत्व के साथ मध्यम वर्ग का या आम जनता का इसमें हिस्सेदारी होता है, युवाओं की भागीदारी होती है। युवाओं के भागीदारी के साथ ये बहुत ही व्यापक रूप से जो है इसको पॉपुलैरिटी मिलना शुरू होता है। ऐसे समय में जब आंदोलन सफलता की तरफ़ बढ़ रहा होता है, वैसे में क्या होता है, नरमपंथी और गरमपंथियों में विवाद होता है। नरमपंथी और गरमपंथियों में क्या होता है, नरमपंथी और गरमपंथियों में विवाद होता है। विवाद किस मुद्दे को लेकर के रहता है? विवाद किस मुद्दे को लेकर के रहता है? विवाद आंदोलन के प्रसार को लेकर होता है। आंदोलन के प्रसार को लेकर होता है। अब क्या था भाई कि जो गरमपंथी रहते हैं, ये इसका प्रसार कहाँ चाहते थे? पूरे भारत में इसका प्रसार करना चाहते थे, पूरे भारत में प्रसार करना चाहते थे। नरमपंथी इसे कहाँ तक सीमित रखना चाहते थे? तो नरमपंथी इसे जो है वो मात्र बंगाल तक सीमित रखना चाहते थे, मात्र बंगाल तक जो है वो सीमित रखना चाहते थे। तो एक तरीके से नरमपंथियों का आपने पहले से ही दब्बू रवैया या पहले से उनको देखेंगे कि मॉडरेट लीडर्स जो हैं वो कैसे वो कर रहे हैं। मॉडरेट लीडर्स जो है वो पहले से ही उनका रुख जो है वो सुरक्षात्मक है। तो इनका कहना है कि विभाजन बंगाल का हुआ है, विभाजन देश का नहीं हुआ है। जब विभाजन बंगाल का हुआ है तो विरोध कहाँ पे होगा? विरोध बंगाल में होगा। गरमपंथी क्या कहते हैं कि अठारह के विद्रोह की असफलता से आपने कुछ भी नहीं सीखा है। अगर विद्रोह जो है या आ, जो विभाजन जो है वो बंगाल में हुआ है, तो यहाँ पे अगर हम लोग आंदोलन पूरे देश में करते हैं और असफल भी रहते हैं तो उसके पश्चात क्या होगा? असफलता के पश्चात भी कम से कम पूरे देश में एक राजनीतिक जन जागरूकता लाया जा सकेगा। अंग्रेजों के खिलाफ पूरे देश के लोगों को एकजुट किया जा सकेगा। तो इस तरीके से इस मुद्दे पर जो इनका अपना विवाद रहता है, जीत किसकी होती है? तो अंततः जीत जो है, अंततः जीत भाई कौन सा चरण कर रहे हैं? गरमपंथी चरण कर रहे हैं।
तो गरमपंथियों की जीत होगी। गरमपंथियों के जीत के साथ क्या होगा? इस आंदोलन का विस्तार कहाँ तक हो जाएगा? देशव्यापी इसका विस्तार हो जाएगा। आंदोलन का विस्तार जो है वो देशव्यापी हो जाएगा। तो पंजाब में इस आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? पंजाब में दो लोगों ने किया था। एक जो है लाला लाजपत राय करते हैं, लाला लाजपत राय करते हैं, और दूसरा जो है कौन करते हैं? दूसरा जो है अजीत सिंह करते हैं। महाराष्ट्र में आंदोलन का प्रसार किसने किया था? महाराष्ट्र में आंदोलन का प्रसार किसने किया था? तो महाराष्ट्र में बाल गंगाधर तिलक ने किया था। बाल गंगाधर तिलक ने किया था। मद्रास में इस आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? मद्रास में चिदम्बरम पिल्लई रहते हैं। चिदम्बरम पिल्लई रहते हैं। चिदम्बरम पिल्लई ने इसका नेतृत्व किया था। तो इस तरीके से देखते ही देखते ये क्या हो जाता है, देखते ही देखते एक देशव्यापी आंदोलन के रूप में इसका प्रसार हो जाता है। तो इस मुद्दे पे तो गरमपंथियों की जीत हो जाती है, वो इसे एक देशव्यापी आंदोलन बना देते हैं। ये सब प्रश्न आप लोग के पीसीएस में पूछे गए हैं। देशव्यापी आंदोलन तो बना देते हैं, लेकिन इसी के साथ क्या होता है, इसी के साथ जो है, इसी के साथ जो है अब जो अध्यक्षता के पद को लेकर के विवाद होता है, कांग्रेस के, कांग्रेस के अधिवेशन के, अधिवेशन के अध्यक्षता के मुद्दे पर, के मुद्दे पर क्या होगा, दोनों पक्षों में विवाद होगा। दोनों पक्षों में विवाद। अब दोनों पक्षों के मुद्दे पर विवाद का क्या वो रहेगा भाई, 1905 का वर्ष रहेगा। 1905 के वर्ष में अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? अधिवेशन वाराणसी में हुआ था। देन आफ्टर 1906 का वर्ष रहेगा। अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता में हुआ था। देन आफ्टर 1907 का वर्ष रहेगा। अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? अधिवेशन सूरत में हुआ था। 1905 में अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? 1905 में अधिवेशन जो है वो वाराणसी में हुआ था। 1906 में अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? 1906 में कलकत्ता में हुआ था। 1907 में अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? 1907 में सूरत में हुआ था। तो गरमपंथी भाई, एक जन प्रतिनिधित्व तो कौन कर रहा है? जन प्रतिनिधित्व गरमपंथी ही कर रहे हैं ना। मध्यम वर्ग तक इन्हीं का विस्तार रहता है, शुरू में ही बताया। जब मध्यम वर्ग तक इनका विस्तार रहता है, सामाजिक जनाधार इनका व्यापक रहता है, तो गरमपंथी क्या चाहते थे? गरमपंथी चाहते थे कि अध्यक्ष कौन हो? अध्यक्ष जो है वो गरमपंथी खेमे का हो। अध्यक्ष जो हो वो गरमपंथी खेमे का हो। और ऐसे में क्या होता है, नरमपंथी जो रहते हैं वो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि वो साइलेंट किलर की तरह रहते हैं। साइलेंट किलर मीन्स कि आ, जो मानसिक, जो कहा जा सकता है कि जो मानसिक गेम खेला जाता है उस मनोवृत्ति के रहते हैं। 1905 में वाराणसी अधिवेशन की अध्यक्षता गरमपंथी चाहते थे कि अध्यक्ष इनके खेमे का हो, ये किनको बना देते हैं? ये जो है दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बनाते हैं। गरमपंथी किसको चाहते थे? गरमपंथी चाहते थे कि तिलक जी को बनाया जाए। नहीं, 1905 का दादा भाई नौरोजी नहीं नहीं रहेंगे। 1905 का जो है गोपाल कृष्ण गोखले रहेंगे। गोपाल कृष्ण गोखले रहेंगे। तो 1905 में ये किसको बनाते हैं? गोपाल कृष्ण गोखले को बनाते हैं। अब यहाँ पे नरम जो गरमपंथी रहते हैं, गरमपंथी कहते हैं चलिए भाई 1905 में आपके मन वाली हो गई, 1906 में जो अध्यक्ष बनेगा वो अनिवार्य रूप से कौन रहेगा? वो अनिवार्य रूप से हमारे खेमे का रहेगा। 1906 के वर्ष में क्या होता है, फिर से जो नरमपंथी रहते हैं वो नरमपंथी जो है अपने खेमे के किसका नाम बढ़ा देते हैं? दादा भाई नौरोजी का हाथ का नाम आगे बढ़ा देते हैं। अब दादा भाई नौरोजी जो रहते हैं वो इन्हें क्या कहेंगे कि इन्हें हर वर्ग के द्वारा ये सम्मानित व्यक्ति रहते हैं। इन्हीं को grand old man of India कहा जाता था। तो जो grand old man of India इनको कहा जाता था, एक तरीके से अपनी पूरी तन मन धन से जो कहा जाता है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की जागृति में इन्होंने प्रयास किया हुआ था।
तो इस प्रकार से जैसे ही दादा भाई नौरोजी का नाम आगे आता है, तिलक जी खुद अपना जो है वो पैर पीछे कर लेते हैं कि ये वयोवृद्ध पुरुष हैं, एक तरीके से सबके सम्मानित हैं। तो दादा भाई नौरोजी के नाम पे तिलक जी फिर पीछे हट जाते हैं। लेकिन गरमपंथी तो मैंने क्या कहा, स्वभाव से ही गर्म स्वभाव के हैं। 1907 में वो क्या करेंगे, 1907 में वो फाइनल वो करेंगे, एक तरीके से अपना फाइनल कमिटमेंट करेंगे कि 1907 में कुछ भी हो जाए अध्यक्ष किस खेमे का होगा, अध्यक्ष जो होगा वो गरमपंथी खेमे का होगा। सूरत में अधिवेशन रहता है, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, सफलता इनको मिल रही थी। सूरत के अधिवेशन में ये किसको वो करेंगे, रास बिहारी घोष रहते हैं, रास बिहारी घोष रहते हैं। तो रास बिहारी घोष जो रहते हैं ये भी कहाँ से रहते हैं, नरमपंथी खेमे से रहते हैं। गरमपंथी जो है वो लाला लाजपत राय को चाहते थे या चाहते थे कि हमारे खेमे से कोई हो, अगर लाला लाजपत राय का नाम आगे रहता है, लेकिन इस बार भी वो संभव नहीं हो पाता है। और ऐसे में क्या होगा, ऐसे में सूरत स्प्लिट होगा। क्या होगा, सूरत स्प्लिट होगा, सूरत में फूट होगा। अब जो सूरत स्प्लिट है ये कब होता है भाई, तो ये 1907 में होगा। 1907 में क्या होगा, सूरत अधिवेशन जैसे ही शुरू होता है, गरमपंथी जो है वो जूता चप्पल निकाल करके नरमपंथियों पे फेंकना शुरू करते हैं और दोनों तरफ से कुर्सियों से जो है वो आ, कह सकते हैं कि कुर्सियाँ उठा करके जो है एक तरीके से झगड़ा होना शुरू होता है। और यहीं पर जो है सूरत की फूट होती है और सूरत के फूट का परिणाम क्या होता है, नरमपंथी अपने रास्ते और गरमपंथी क्या होता है, गरमपंथी अपने रास्ते। तो नरमपंथी अपने रास्ते, गरमपंथी अपने रास्ते, और ये जो अवसर रहेगा एक तरीके से किसके लिए अवसर हो जाएगा, तो ब्रिटिश सरकार के लिए ये अवसर हो जाएगा। ब्रिटिश सरकार के लिए ये क्या हो जाएगा, एक अवसर हो जाएगा। तो सूरत का फूट होता है, जो राष्ट्रीय आंदोलन की एक बद्धता चल रही थी, जो एक सूत्रता चल रही थी, वो फूट में बदल जाता है। और फूट में बदलने के साथ क्या होगा, नरमपंथी अपने रास्ते और गरमपंथी अपने रास्ते। तो इस तरीके से क्या होगा, ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश सरकार का रुख क्या होगा? ब्रिटिश सरकार का जो रेस्पॉन्स है वो क्या होगा? तो ब्रिटिश सरकार का जो रेस्पॉन्स होगा वो त्रिआयामी होगा। वो क्या होगा? त्रिआयामी होगा। त्रिआयामी में क्या होगा? रिप्रेशन, रिप्रेशन, अगला क्या है? कॉन्सिलिएशन, और अगला क्या है? अगला जो है वो सप्रेशन। रिप्रेशन मतलब क्या होता है? रिप्रेशन मतलब जो होता है गरमपंथियों को दमन करना एक तरीके से, कि गरमपंथियों को इतना मार मारा जाए या उनका इतना ज्यादा दमन किया जाए कि नरमपंथी जो है वो डर जाएं और डर करके क्या करें, कॉन्सिलिएशन, सरकार के साथ समझौतावादी रुख अपनाएं। जैसे ही नरमपंथी सरकार से समझौतावादी रुख अपनाएं, क्या किया जाए? सप्रेशन किया जाए, मतलब उनका समूल दमन कर दिया जाए। तो होता भी वही है, वो गरमपंथियों को जो है वो उनके ऊपर बल प्रयोग करना शुरू करते हैं, शक्ति प्रयोग करना शुरू करते हैं। गरमपंथी जो है उनके ऊपर जैसे ही दमन होता है, नरमपंथी डरते हैं, सरकार से समझौतावादी रुख अपनाते हैं। जैसे ही सरकार से समझौतावादी रुख अपनाते हैं, अब क्या होगा? गरमपंथियों का समूल दमन। तिलक जी को कहाँ भेजा जाएगा? तिलक जी जो रहेंगे इनको छह वर्ष की सजा। तिलक जी को जी को छह वर्ष की सजा और कहाँ भेजा जाएगा? मांडले जेल इनको भेज दिया जाएगा। मांडले जेल भेज दिया जाएगा। लाला साहब को कहाँ भेजा जाएगा? लाला लाजपत राय को देश निकाला दे दिया जाएगा। देश निकाला दे दिया जाएगा। बिपिन चंद्र पॉल जो रहते हैं, बिपिन चंद्र पॉल जो रहेंगे, और इनके साथ और कौन है? अरविंद घोष हैं, अरविंद घोष हैं। तो ये लोग क्या करेंगे, ये दोनों लोग जो हैं वो सक्रिय राजनीति से त्याग पत्र दे देंगे, सक्रिय राजनीति से त्याग पत्र दे देंगे। तो लाल, बाल, पाल, इन तीनों लोगों की कहानी समाप्त कर दिया जाएगा। कहानी समाप्त होने के पश्चात फिर क्या होता है, इसके पश्चात जो है एक तरीके से जो नरमपंथी हैं वो समझौतावादी रुख अपना लिए हैं, गरमपंथी जो है उनका समूल दमन हो चुका है। और इस तरीके से क्या होता है, देश में जो है वो राजनीतिक शून्यता की स्थिति व्याप्त हो जाती है, राजनीतिक शून्यता की स्थिति व्याप्त हो जाती है। और इस राजनीतिक शून्यता की स्थिति में क्या होता है, एक पॉलिटिकल वैक्यूम हो जाता है और इस राजनीतिक शून्यता की स्थिति में एक्ट ऑफ़ 1909 आएगा, एक्ट ऑफ़ 1909 आएगा और एक्ट ऑफ़ 1909 के साथ क्या हो जाएगा? सांप्रदायिक निर्वाचन जो है वो दे दिया जाएगा। सांप्रदायिक निर्वाचन जो है कॉम्युनल जो वो रहेगा। सांप्रदायिक निर्वाचन किसके लिए दिया जाता है? मुस्लिम कम्युनिटी के लिए दे दिया जाता है, मुस्लिम वर्ग के लिए दे दिया जाता है। तो कुल मिलाकर के क्या होता है? कुल मिलाकर के जो है वो गरमपंथियों का समूल नाश हो जाता है, नरमपंथियों जो है वो सरकार से समझौतावादी रुख। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में क्या होगा? एक तरीके की शून्यता की स्थिति आ जाती है और अंग्रेज़ जो है वो जले पर मरहम लगाना जो होता है, एक्ट ऑफ़ 1909 से तुष्टीकरण की जो नीति है, मतलब देते बहुत कम है और बदले में फूट डालो और राज करो की नीति का विधिवत जो है वो शुरुआत कर देते हैं। तो चलिए जो है इस पे हम लोग जो है अब अगले क्लास लेक्चर में आया जाएगा और अगले क्लास लेक्चर में इससे आगे की जो चीजें हैं उसे आगे कैरी ऑन किया जाएगा। तो ठीक है स्टूडेंट, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Till then wish you all the best, thank you.